हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कुछ नया, कुछ हटके। देख सकते हैं ये हमारी सिलाई होती है, तो ये सिलाई धागा नीचे वाली सिलाई है ना, धागा काट देती है और इस तरीके के जॉइंट से निकल आते हैं। देख सकते हैं, कुछ आपको शायद है सही से दिख रहा होगा। चलिए हम दोबारा बताते हैं आपको कि हमारी मशीन नीचे की सिलाई ख़राब दे रही है और धागा तोड़ भी देती है। चलिए दोबारा चला के दिखाते हैं क्या प्रॉब्लम है इसकी। गाइस प्रॉब्लम भी है इसमें और इसका सोल्यूशन भी हम आपको बताएंगे। बीच बीच में फांस फांस के चल रही है सिलाई। चलाते हैं तो देखने में तो सही लग रही है, लेकिन फिर भी बीच बीच में सिलाई काट देती है। देख सकते हैं, थोड़ा ध्यान से देखें, कुछ इस तरीके की सिलाई आ रही है। देख सकते हैं बीच में बिल्कुल गायब है सिलाई, यहाँ पर भी गायब है, यहाँ देख सकते हैं कुछ इस तरीके की सिलाई है। तो गाइस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर वॉच करें। आपको आपकी मशीन में कोई भी प्रॉब्लम है तो आप कमेंट करें, आपको कमेंट का जवाब ज़रूर मिलेगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं और आप लोगों से गुजारिश है वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो चलिए इस कंडीशन में आपको सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले आपको नीडल चेक कर लेनी है। बजाज कंपनी की हमारी मशीन देख सकते हैं, ये सिंपल सिलाई मशीन है। तो इसमें सबसे पहले हमें क्या करना है, नीडल को चेक कर लेना है, हमारी सुई में तो नहीं कोई गड़बड़ी है। क्या होता है कभी कभी सुई भी ख़राब होती है, इसकी वजह से सारी प्रॉब्लम की जड़ सुई होती है। तो चलिए सबसे पहले सुई को चेक कर लें, इस तरीके से खोल लेते हैं इसे। गाइस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर वॉच करें, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है आज का आपके लिए। तो गाइस सुई तो इसकी ओरिजिनल है और एकदम बढ़िया कंपनी की लगी हुई है, फिर भी ये प्रॉब्लम दे रही है। देख सकते हैं ओरिजिनल कंपनी की है सुई, देख सकते हैं। तो हमारी निडल से कोई प्रॉब्लम नहीं है, निडल हमारी एकदम चकाचक है और एकदम बढ़िया है। तो चलिए इसे हम चढ़ा देते हैं। अब हम उसके बाद पटरी को खोलेंगे धीरे धीरे करके, एक पार्ट बाय पार्ट आपको बताएंगे हम। तो चलिए अब हम इसे सुई को लगा देते हैं। सुई को कैसे लगाना है ये भी ध्यान से देखें। ये चपटा वाला भाग है, ये हमारा डंडे में टच रहेगा, देख सकते हैं। जो चपटा वाला सुई का जो चपटा वाला हिस्सा है, ये वाला जो ऊपर वाला चपटा हिस्सा है, ये हमारा डंडे में टच रहेगा। और ये वाला चपटा हिस्सा है, ये वाला देख सकते हैं, ये वाला, ये हमारा एरो के सामने रहेगा। बस इतना याद रखें तो हमेशा सुई सही ही लगेगी। और पूरा सुई को ऊपर तक बैठा दें एकदम, जहाँ तक मतलब सुई होती है बिल्कुल ऊपर तक, एंड तक बिल्कुल बैठा के तब उसके बाद कस लें इसे, बिल्कुल ऊपर तक सुई को चढ़ा के और उसके बाद कस लें तो अच्छे से हमारी सुई लग जाएगी। चलिए इतना काम तो हो गया। अब हम नेक्स्ट आपको दिखाते हैं, देख लें क्या पता कहीं दांत में प्रॉब्लम हो, क्यों दांतों को भी चेक करना ज़रूरी है। इस तरीके से दांतों को सबसे पहले पटरी को खोल लें इस तरीके से।
गाइस थोड़ा टाइट खुलेगा क्योंकि हमें लग रहा है बहुत सालों से ये खुली नहीं है, जब से मशीन आई है तब से खुली नहीं है, तो भाई इसीलिए प्रॉब्लम दे रही है। थोड़ा दम लगानी पड़ेगी इसमें। चलिए खुल गई। तो गाइस वीडियो को लास्ट तक बात करें, आपको बहुत ही सिंपल तरीके से बताने वाले हैं। अगर ये प्रॉब्लम है, आपकी मशीन नीचे की सिलाई ख़राब दे रही है या धागा काट रही है, कुछ भी समस्या है तो सारी प्रॉब्लम आपकी जड़ से ख़त्म हो जाएगी। तो गाइस इस तरीके से इसे खोल लें। वीडियो को ध्यान से देखें भाई, आपके लिए वीडियो बना रहे हैं। अगर आप काट काट के देखेंगे तो कुछ भी समझ में नहीं आने वाला। तो इसको अलग कर लें, इसे खोल लें। देख सकते हैं गाइस क्या कंडीशन है इसकी। ये हमारी धागा काट कर यहाँ पर फंसा देती, देख सकते हैं कुछ यहाँ पर फंस जाता है धागा, देख सकते हैं गाइस। तो हमें क्या करना है, और यहाँ पर चेक करके देख लें, यहाँ पर काफ़ी काफ़ी बड़ी खरांच है। अब हम आपको पकड़ा के तो दिखा नहीं सकते, लेकिन हाँ हम ये ज़रूर बता सकते हैं कि इसमें काफ़ी बड़ी खरांच है। देख सकते हैं यहाँ पर इस तरीके से खटर खटर सी आवाज़ हो रही, बिल्कुल यहाँ पर बिल्कुल सीधी सीधी है, और यहाँ पर करते हैं तो यहाँ पर खटर खटर की आवाज़ आ रही है। तो इससे आपको महसूस हो सकता है कि यहाँ पर ये काफ़ी कट चुकी है। कटने की वजह से यहाँ पर बहुत गहरा निशान सा हो गया। इसकी वजह से यहाँ पर हमारी मशीन धागा फांस देती है, और धागा फांसने की वजह से ही सारी प्रॉब्लम आ रही है। तो देख सकते हैं ये पटरी की दशा, देख सकते हैं क्या पटरी की दशा है। पटरी बिल्कुल पूरी तरह से डैमेज हो चुकी है, इसकी वजह से ही ये मशीन प्रॉब्लम दे रही है। तो चलिए सबसे पहले हम पटरी को बदलेंगे। उससे पहले हमें क्या करना है, इस तरीके से खोलने के बाद इस तरीके से जब खोला है तो थोड़ा इसकी सर्विसिंग भी कर लें। गाइस वीडियो को लास्ट तक बात करें भाई, आज शोरगुल ज़्यादा है, शायद आपको समझ में भी आ रहा होगा कि कितनी तेज़ तेज़ आवाज़ चल रही है। इसके बाद गाइस बूट को भी देख लें, बूट बहुत ज़रूरी है देखना। बूट से हमें पता चलेगा कि हाँ अगर हमारी सिलाई धागा तोड़ रही है मशीन तो बूट से भी समस्या हो जाती है। बूट भी कटा हुआ होता है तभी हमारी मशीन धागा भी तोड़ती है। तो चलिए इसका बूट चेंज कर लेते हैं। इसे फुटपायर बोलते हैं। देख सकते हैं बूट भी हमारा कटा हुआ है, देख सकते हैं बूट हमारा काफ़ी कट गया है, देख सकते हैं कुछ इस तरीके से कटा हुआ है। इसकी वजह से ही हमारी मशीन दिक्कत दे रही है, धागा भी काट रही है। तो अगर आपके पास बूट नहीं है, फुटपायर नहीं है, तो आपको क्या करना है, इस तरीके से पट्टा ले लेना है और पट्टे पर इस तरीके से अच्छे से घिस लेना है। इस तरीके से घिस लें तो आपकी ये समस्या ख़त्म हो जाएगी, बूट हमारा बिल्कुल सही चलने लगेगा। देख सकते हैं फिर भी आगे चल के इसे चेंज ज़रूर करना पड़ेगा। चलिए इस तरीके से घिस के इस तरीके से ऐसे लगा लें। बस इसमें कोई खरांच नहीं रहनी चाहिए, अगर खरांच होगी तो फिर हमारी मशीन काम अच्छे से नहीं करेगी। तो गाइस चलिए इसका तो काम अभी हो गया, चलिए इसे रख देते हैं। इससे पहले ध्यान से देख सकते हैं कि इसमें कितनी गंदगी है। चलिए गंदगी अब अभी साफ़ नहीं करेंगे, गंदगी वाला वीडियो ये कैसे क्लीन की जाती है इसका वीडियो हम आपको लिंक दे देंगे, तो आप वहाँ पर देख लेना। देख सकते हैं कितनी गंदगी इसमें लगी हुई है। तो हमें क्या करना है, हमें सबसे पहले पटरी को चेंज कर लेना है। ये वाली पटरी हमें दूसरी लगानी है, तभी हमारी मशीन सही चलेगी। तो चलिए दूसरी पटरी लगाते हैं। तो गाइस ये है हमारे पास अमर कंपनी की पटरी, जो कि काफ़ी मतलब यूनिक और काफ़ी अच्छी पटरी है, और ये इससे मोटी भी है। देख सकते हैं कहाँ इसकी कंडीशन देख सकते हैं और कहाँ इसकी कंडीशन देख सकते हैं। देख सकते हैं आप काफ़ी अंतर है। तो गाइस अगर आपको पटरी लेनी है तो अच्छी कंपनी की यानी नंबर 1 की कंपनी आपको लेनी है। देख सकते हैं कि इस तरीके से देख लें। तो गाइस चलिए पटरी लगाते हैं, उसके बाद चला के दिखाते हैं आपको कि हमारी मशीन फिर सही काम कर रही है या नहीं कर रही है। जब पटरी हम डालेंगे इसमें तो हमारे दांत बैठ जाएंगे, क्योंकि जब पटरी मोटी है तो दांतों को भी हमें सेट करना अभी। बस गाइस वीडियो को लास्ट तक जरूर वॉच करें, आप लोगों से रिक्वेस्ट है। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भैया चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपके लिए ही वीडियो बनाते हैं। तो चलिए इस तरीके से इसे हम कस लें, इस तरीके से इसे कस लें, इसे भी कस लें। तो चलिए इसे तो कस लिया। अब हमारे बूट हो गए नीचे डाउन हो गए, देख सकते हैं बूट डाउन हो गए। हमारी मशीन आगे कपड़ा नहीं बढ़ाएगी। तो अब इसके लिए हमें क्या करना है, मशीन चलेगी और अच्छी भी चलेगी, कोई दिक्कत नहीं देगी अब, क्योंकि यही प्रॉब्लम थी, सारी प्रॉब्लम की जड़ ये पटरी है। तो अगर आपकी पटरी ख़राब है तो आपको एक बार पटरी ज़रूर चेक कर लेनी है, क्योंकि पटरी से ही हमारी मशीन धागा भी काटने लगती है। देख सकते हैं काफ़ी बड़ा छेद हो गया है इसमें। अब इसे रिपेयर करने की कोई ज़रूरत नहीं, नई डालनी पड़ेगी, नई हमने डाल दी है। अभी हम चेक करके देखते हैं हमारी मशीन कपड़ा आगे बढ़ा रही है या नहीं बढ़ा रही। देख सकते हैं धागा तो नीचे तो उठा लिया, पर अब कपड़ा आगे बढ़ाए या ना बढ़ाए ये देख सकते हैं आप। हमारी मशीन कपड़ा आगे नहीं बढ़ा रही, तो इसके लिए हमें क्या करना है, इसके लिए हमें कपड़े को साइड कर लें और इस मशीन को थोड़ा नीचे डाउन कर लें, इस तरीके से डाउन कर लें। कपड़े को निकाल दें पहले, तभी सही रहेगा। इस तरीके से कपड़े को निकाल कर बाहर कर दें।
देख सकते हैं हमारे दांत बिल्कुल ही बैठे हुए हैं इसके, ध्यान से देखें थोड़ा, दांत बैठे हुए हैं। तो दांतों को कहाँ से उठाएंगे? दांतों को उठाने के लिए हमारा ये वाला पेंच होता है, इस पेंच को थोड़ा लूज कर लें, इस तरीके से लूज कर लें। अब हमें क्या करना है, पेंच को लूज करने के बाद ध्यान दें थोड़ा, ये वाली चिमटी होती है, इस चिमटी को हमें दबाना है तो दांत हमारे ऊपर हो जाएंगे। देख सकते हैं हमारे दांत ऊपर हो रहे हैं। उम्मीद है आपको भी समझ में आ रहा होगा, दांत ऊपर नीचे हो रहे होंगे। अभी आपको दोबारा दिखाते हैं, इस तरीके से देख सकते हैं दांत हमारे ऊपर नीचे हो रहे हैं। तो चलिए इतने काफ़ी हैं दांत, बस हल्के से ऊपर उठने चाहिए। अब हम कस देंगे इसे। चलिए चेक करके देखते हैं हमारी मशीन काम कर रही है या नहीं कर रही है। तो भाई चलिए चेक करके देखते हैं। तो ध्यान से देखें गाइस, जे वाली सिलाई है, जे वाली लास्ट जे वाली सिलाई है, एकदम मस्त दे रही है, एकदम बढ़िया दे रही है। चलिए इधर भी लगा के दिखाते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो आप लोग अच्छे से समझ चुके होंगे कि प्रॉब्लम कहाँ पर थी। पहले प्रॉब्लम थी हमारी जे सिलाई दे रही थी, जे वाली दे रही थी, जे वाली दे रही थी, लेकिन अब प्रॉब्लम ख़त्म हो गई है। अब प्रॉब्लम बिल्कुल यहाँ से लेकर यहाँ तक बिल्कुल कहीं पर भी नहीं दी है। तो उम्मीद है आपको वीडियो समझ में आ गया होगा और प्रॉब्लम भी अच्छे से समझ में आ गई होगी क्या थी। तो बस आप लोगों से हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, जो भी माताएं बहनें भैया वीडियो देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।